हलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर आज के वीडियो नीट 2021 स्टुडेंट्स के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट रहने वाली है क्योंकि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले है राउंड वन की कट ओफ की जनरल ओवी सी एस्टी पी ठीक है गाइस तो देखे रिजल्ट के जस्ट बाद आपकी कांसलिंग स्टार्ट हो जाएगी और सबसे पहले आपकी राउंड वन की कांसलिंग होगी जिसमें जो है जो स्टूडेंट्स होते है वो ओल इंडिया कोटा वाले होते है और स्टेट कोटा के बहुत कम स्टूड आपको मिलेंगे ठीक है और इंडिया कोटा जिनका मेरिटलिस्ट में जिनका नाम होता है उनको उनकी क्वाइस के कॉलेज़ वगरा मिल जाते है तो गैज इस वीडियो की अंदर मैं राउंड वन की कट ओफ की बात करूँगी उसके बाद राउंड टू की कट ओफ तो के जाती है तो कभी भी ऐसे सोचना कि कट ओफ इतनी नहीं जाएगी इतनी जाये आप को यह लक्निक के अंदर पार्टिसपेट कर रहे हैं ॉरि fahren वन में पार्टिसपेट कर आपके private college के अलग होगी semi government college के अलग होगी तो इन सब की cutoff होती है वो अलग-अलग colleges के उपर depend करती है states के उपर depend करती है आपके marks के उपर depend करती है ठीक है तो यह पूरा discussion आज इस वीडियो में रहने वाला है तो guys यह पूरी video आपने अगर exam दिया है अगर आप counseling में participate कर रहे है तो यह video आप लोगों के लिए बहुत ही important रहने वाली है इससे पहले guys यदि आप इस channel पर नए है तो channel को subscribe जरू किजएगा ताकि आपको आपके exam, result, cutoff, counseling और admission process से related की पल-पल की update आपको मिलती रहे अब guys हम directly चलते हैं कि round one की जो expected cutoff मानी गई है वो कितनी मानी गई है, expected कितने marks होने चाहिए कि आपके round one में ही आपका selection हो जाए, shorty से, तो देखिए तो guys यह मैंने cutoff ली है, सभी categories की ठीक है, जिसमें All India Quota के mostly students होते हैं, तो सबसे पहले मैंने डेहली लिया है तो डेहली की जो expected cutoff मानी गई है, देखिए guys मैं पहले बार बार आपको यह बोल रही हो कि यह round one की cutoff है, जो की high जाएगी compare than other round counsellings, ठीक है तो unreserved की जो expected cutoff मानी गई है, वो 623 to 627 मानी गई है, OBC category 570 to 577, SC category 5100 to 510 and ST category 405 to 410 expected माना गया है next guys अगर मैं बात करूँ, UP की, UP state के अंदर जो unreserved की round one की expected cutoff मानी गई है, वो 590 to 595 मानी गई है OBC category 505 to 510, SC 465 to 470 and ST 340 to 350 ऐसे ही next state अगर हम मध्यपरदेश की बात करें तो मध्यपरदेश के अंदर unreserved category की जो expected cutoff मानी गई है round one की counselling के लिए, तो guys unreserved category की मानी गई है 535 to 540, OBC 525 to 530, SC 440 to 4444 and ST category 335 to 340 यदि आपके इतने marks बन रहे है तो round one की जो cutoff है वो आपकी clear हो जाएगी next guys अगर हम बात करें राजस्थान state की तो राजस्थान के अंदर unreserved की जो expected cutoff मानी गई है वो मानी गई है 590 to 595, OBC 580 to 585, SC 470 to 475 and ST category 462 to 465 next अगर बात करें हम उत्राखंड state की तो guys उत्राखंड state की जो expected cutoff मानी गई है वो मानी गई है unreserved category के लिए round one की cutoff 535 to 540, OBC 505 to 510, SC 370 to 380 and ST category 400 to 405 एसे ही next अगर हम बिहार state की बात करें तो बिहार की unreserved की expected cutoff round one counseling के लिए मानी गई है 585 to 590, OBC 580 to 585, SC category 440 to 445 and ST category 455 to 460 expected माना गया है next guys अगर बात की जाए हरियाना state की तो हरियाना के अंदर unreserved category की expected round one की cutoff मानी गई है 590 to 595, OBC category 575 to 580, SC category 480 to 485 और ST category हरियाना के अंदर नहीं है ठीक है guys तो यह मैंने कुछ states लिए है और भी states जो remaining states है वो मैं दूसरी वीडियो में डालूँगे क्योंकि आप इतनी लंबी वीडियो नहीं देखते हो और जिन भी particular states के आपको cutoff चाहिए नीचे comment box में comment किसेगा आपने score भी mention किसेगा ठीक है result भी आपका बहुत जल्द जारी होने वाला है फिर भी अगर कोई doubt होता है तो आप comment box में comment कर सकते है वीडियो पसंद आए तो like and share जरू किसेगा और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले ताकि आपको आपके exam counseling से related की पल पल की update मिलती रहे तो guys जल्द ही मिलते हैं latest update के साथ okay तब तक की लिए thank you